आज ही डाउटनट ऐप डाउनलोड करें। डाउटनट पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, यहाँ पे हमें क्वेश्चन दिया गया है, जीनी अभियांत्रिकी से आप क्या समझते हैं? रिकॉम्बिनेंट DNA तकनीक की सहायता से इन्सुलिन उत्पादन की विधि का वर्णन कीजिए। तो जो आनुवांशिक या जीनी अभियांत्रिकी होती है, क्या होती है? आनुवांशिकी या जीनी अभियांत्रिकी, इसके अंतर्गत डीएनए का कृत्रिम संश्लेषण, क्या होता है? डीएनए का कृत्रिम संश्लेषण, डीएनए का कृत्रिम संश्लेषण तथा दो पृथक डीएनए खंडों को जोड़ना। क्या होता है? जो डीएनए के दो पृथक खंड होते हैं, इन पृथक खंडों को क्या करना? जोड़ना। क्या करना? पृथक खंडों को जोड़ना। डीएनए की मरम्मत, तो जो हमारा क्या होता है? डीएनए होता है, इस डीएनए की मरम्मत, डीएनए के कुछ न्यूक्लियोटाइड्स को पृथक करके बदलना। और जो डीएनए के क्या होते हैं? कुछ न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं जो अवांछित होते हैं। क्या होते हैं? जो डीएनए के न्यूक्लियोटाइड्स अवांछित होते हैं, इन न्यूक्लियोटाइड्स को क्या करना? पृथक करना और पृथक करके क्या करना? उनको बदलना। किससे? जो वांछित डीएनए न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं उनसे क्या करना? इनको बदलना। इच्छित जीन्स को स्थापित करना। और जो इच्छित जीन्स होती हैं, क्या होती है? इच्छित जीन्स, इन इच्छित जीन्स को क्या करना? स्थापित करना आदि क्रियाएं होती हैं। क्या होती हैं? ये आदि क्रियाएं जीनी अभियांत्रिकी के अंदर या अंतर्गत होती हैं। इस कारण से इसे पुनः संयोजी डीएनए प्रौद्योगिकी भी कहते हैं। तो इसी कारण से इसे क्या कहा जाता है? पुनः संयोजी। क्या कहा जाता है? पुनः संयोजी डीएनए प्रौद्योगिकी। तो पुनः संयोजी डीएनए प्रौद्योगिकी जो है, इसको इसी कारण से कहा जाता है। अब हम यहाँ पे बात करेंगे इन्सुलिन संश्लेषण की। किसकी? जो इन्सुलिन होता है, तो इन्सुलिन के संश्लेषण की बात करेंगे। तो इन्सुलिन का संश्लेषण कैसे होता है? क्या होता है जब इन्सुलिन मधुमेह को नियंत्रित करने के लिए क्या होता है? इन्सुलिन होता है। क्या होता है? जो मधुमेह होता है, तो मधुमेह को क्या, कौन नियंत्रित करता है? इंसुलिन करता है। क्या करता है? मधुमेह को नियंत्रित करने के लिए उपयोगी इंसुलिन के जीन को मनुष्य अथवा जंतुओं के अग्न्याशय की कोशिकाओं से पृथक करके। अब क्या किया जाता है? ये उपयोगी इंसुलिन के जीन को मनुष्य अथवा जंतु, क्या होते हैं? जो मनुष्य होते हैं अथवा जंतु होते हैं, इन जंतु के जो अग्नाशय होते हैं, तो अग्नाशय की कोशिकाओं से क्या किया जाता है? पृथक कर प्लाज्मिड वेक्टर की सहायता से। तो जो अग्नाशय की कोशिका होती है, ये कोशिका क्या की जाती है? पृथक की जाती है। क्या की जाती है? पृथक की जाती है। तथा जो प्लाज्मिड वेक्टर होता है, कौन सा वेक्टर होता है? प्लाज्मिड वेक्टर। तो इस प्लाज्मिड वेक्टर की सहायता से जीवाणु में प्रवेश कराकर, तो इसका क्या किया जाता है? प्लाज्मिड वेक्टर की सहायता से इसका प्रवेश जीवाणु में कराया जाता है। इस जीन की अनेक प्रतियां प्राप्त की जाती हैं और जीवाणु में प्राप्त कराकर ये इस प्लाज्मिड को क्या किया जाता है? प्रवेश कराने के बाद इसकी क्या होती है? अनेक प्रतियां प्राप्त की जाती हैं। क्या की जाती है? अनेकों प्रतियां प्राप्त की जाती हैं। यह प्रक्रिया जीन क्लोनिंग कहलाती है। तो यह जब इसकी क्या की जाती है? अनेकों प्रतियां प्राप्त की जाती है, तो इसी प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? जीन क्लोनिंग कहा जाता है। क्या कहा जाता है? जीन क्लोनिंग कहा जाता है। जीन की इन प्रतियों की सहायता से इंसुलिन का औद्योगिक निर्माण किया जाता है। तो जीन की जो ये प्रतियां होती है, इन प्रतियों के निर्माण से, सॉरी, इन प्रतियों की सहायता से इंसुलिन का औद्योगिक निर्माण किया जाता है। तो इंसुलिन का क्या किया जाता है यहाँ पे? औद्योगिक निर्माण किया जाता है इन प्रतियों की सहायता से। सर्वप्रथम इस प्रकार से इंसुलिन के जीन की क्लोनिंग का श्रेय भारतीय मूल के निवासी, तो सर्वप्रथम क्या हुआ था? भारतीय मूल के निवासी डॉक्टर शरण नारंग। कौन थे? डॉक्टर शरण नारंग। तो शरण नारंग ने ऐसा करके क्या किया था? जीन क्लोनिंग की थी। उन्होंने अपना प्रयोग कनाडा के ओटावा में किया था। तो इन्होंने क्या किया था? जो अपना प्रयोग किया था, ये प्रयोग कनाडा के ओटावा में किया था। कहाँ किया था? कनाडा के ओटावा में किया था। मधुमेह रोग इंसुलिन हार्मोन की कमी से होता है। क्या होता है? जो मधुमेह रोग होता है, ये मधुमेह रोग क्यों होता है? जब इंसुलिन हार्मोन की क्या होती है? कमी होती है। किसकी कमी होती है? इंसुलिन हार्मोन की कमी होती है। तो इंसुलिन हार्मोन की कमी के कारण मधुमेह रोग होता है। तो अग्न्याशय की लैंगरहैंस द्वीपिकाओं की बीटा कोशिकाएं इंसुलिन स्रावित करती है। क्या होता है? जो अग्न्याशय होता है हमारा, तो अग्न्याशय की जो लैंगरहैंस द्वीपिकाएँ होती हैं, क्या होती है? लैंगरहैंस द्वीपिकाएँ। तो इन लैंगरहैंस द्वीपिकाओं की जो बीटा कोशिकाएँ होती हैं, कौन सी कोशिकाएँ? बीटा कोशिकाएँ। ये क्या करती हैं? इंसुलिन को स्रावित करती हैं। क्या करती हैं? इंसुलिन का स्रावण करती हैं। कोशिकाओं के क्षतिग्रस्त हो जाने से इंसुलिन की कमी हो जाती है। अब क्या होता है जब कोशिकाओं, कोशिका क्या हो जाती है? क्षतिग्रस्त होती है। क्या होती है? कोशिका जब क्षतिग्रस्त होती है तो कोशिका के क्षतिग्रस्त होने से क्या हो जाती है? यहाँ पर इंसुलिन की कमी हो जाती है। क्या हो जाती है? इंसुलिन की कमी हो जाती है। रक्त शर्करा की मात्रा बढ़ जाती है। तो इस कारण क्या होता है? जब इंसुलिन की कमी हो जाती है, जो रक्त शर्करा होती है, ये रक्त शर्करा बढ़ जाती है। क्या हो जाती है? रक्त शर्करा बढ़ जाती है। शरीर की कोशिकाएँ रक्त शर्करा का उपयोग नहीं कर पाती है। अब जो शरीर की अन्य कोशिकाएँ होती हैं, क्या होती है? शरीर की अन्य कोशिकाएँ। तो ये कोशिकाएँ क्या नहीं कर पाती? इस रक्त शर्करा का उपयोग नहीं कर पाती। क्या नहीं कर पाती? इस रक्त शर्करा का उपयोग नहीं कर पाती। इस रोग के उपचार हेतु तो इंसुलिन पहले भेड़, सुअरों आदि को मारकर उनके अग्नाशय से निकाला जाता था। तो पहले क्या किया जाता था? इस रोग के उपचार हेतु जो इंसुलिन प्राप्त किया जाता था, क्या किया जाता था? जो इंसुलिन प्राप्त किया जाता था वो भेड़ या सुअरों को मारकर किया जाता था। क्या किया जाता था कि भेड़ को और सुअर को मारा जाता था तथा उनके अग्नाशय से क्या किया जाता था? उनके अग्नाशय से इंसुलिन को प्राप्त किया जाता था। जानवरों द्वारा प्राप्त इंसुलिन से कुछ रोगियों में एलर्जी। क्या हुआ कि जानवरों द्वारा प्राप्त जो ये इंसुलिन था, इससे क्या हुआ? कुछ रोगियों में एलर्जी हो गई। क्या हो गई? एलर्जी हो गई या बाह्य प्रोटीन के प्रति दूसरे तरह की प्रतिक्रिया होने लगी, या जो बाह्य प्रोटीन होती है, इस बाह्य प्रोटीन के लिए शरीर के अंदर क्या हो गई? अनेक प्रतिक्रिया होने लगी। इंसुलिन दो छोटी पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाओं का बना होता है। अब जो ये इंसुलिन होता है, ये क्या होता है? दो छोटी पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाओं का बना होता है। किसका बना होता है? दो छोटी पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला का बना हुआ होता है। तो दो छोटी पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला का क्या होता है? इंसुलिन बना होता है। श्रृंखला ए व श्रृंखला बी। कौन कौन सी श्रृंखलाएँ होती है? श्रृंखला बी तथा श्रृंखला ए।
तो ये जो श्रृंखला ए तथा श्रृंखला बी होती है, ये डाइसल्फाइड बॉन्ड के द्वारा आपस में जुड़ी हुई होती है। क्या होती है? ये जो श्रृंखला ए और श्रृंखला बी होती है, ये क्या होती है? डाइसल्फाइड बंध के द्वारा। किसके द्वारा? डाइसल्फाइड बंध के द्वारा आपस में क्या होती है? जुड़ी होती है। मानव सहित स्तनधारियों में इंसुलिन प्राक हार्मोन संश्लेषित होता है, जिससे एक अतिरिक्त फैलाव होता है। तो मानव सहित क्या होता है? जो अन्य स्तनधारी होते हैं, क्या होता है? मानव सहित अन्य स्तनधारियों में क्या होता है? जो ये इंसुलिन होता है, इंसुलिन हार्मोन स्रावित होता है। इंसुलिन या प्राक हार्मोन संश्लेषित होता है, जिससे एक अतिरिक्त फैलाव होता है। तो इसके कारण क्या होता है? एक अतिरिक्त फैलाव होता है। क्या होता है? फैलाव होता है, जिसे पेप्टाइड सी कहते हैं। तो इस फैलाव को क्या कहा जाता है? पेप्टाइड सी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पेप्टाइड सी कहा जाता है। यह सी पेप्टाइड परिपक्व इंसुलिन में नहीं होता। तो ये जो पेप्टाइड सी है या सी पेप्टाइड है, जब क्या होता है? इंसुलिन परिपक्व होता है, तो ये परिपक्व इंसुलिन में क्या होता है? नहीं पाया जाता है। क्या होता है? परिपक्व इंसुलिन में नहीं पाया जाता, जो परिपक्वता के दौरान इंसुलिन से अलग हो जाता है। तो ये क्या होता है? जब परिपक्वता होती है इंसुलिन में, तो इंसुलिन में परिपक्वता के दौरान क्या होता है? ये पृथक हो जाता है या क्या हो जाता है? अलग हो जाता है। पुनर्योगज डीएनए तकनीकों का प्रयोग करते हुए इंसुलिन के उत्पादन में मुख्य चुनौती यह है कि इंसुलिन को एकत्र कर परिपक्व रूप में तैयार किया जाए। तो यहाँ पर चुनौती क्या है कि इंसुलिन को एकत्र कर परिपक्व रूप में तैयार किया जाए। पहले तो क्या किया जाए? इंसुलिन को एकत्र किया जाए और एकत्र करके क्या किया जाए? परिपक्व रूप में क्या किया जाए? तैयार किया जाए। तो इसको क्या किया जाए? परिपक्व रूप में तैयार किया जाए। सन उन्नीस सौ तिरासी में एली लिली नामक एक अमेरिकी कंपनी, अब की यहाँ क्या हुआ? सन उन्नीस सौ तिरासी में अमेरिकी कंपनी है एक एली लिली। तो एली लिली नामक एक अमेरिकी कंपनी ने दो डीएनए अनुक्रमों को तैयार किया। क्या किया? दो डीएनए अनुक्रम। तो इन्होंने दो डीएनए अनुक्रमों को तैयार किया जो मानव इंसुलिन की श्रृंखला ए और बी के अनुरूप होती है। जो क्या होती है? जो मानव इंसुलिन श्रृंखला ए और जो बी होती है, इन ए और बी श्रृंखलाओं के अनुरूपी होती है। क्या होती है? इनके अनुरूपी होती है, जिसे ई कोलाई के प्लाज्मिड में प्रवेश कराकर इन्सुलिन श्रृंखलाओं का उत्पादन किया, जिसे क्या किया गया? ई कोलाई। तो ई कोलाई एक जीवाणु होता है। इस ई कोलाई के इन्सुलिन की श्रृंखला है ई कोलाई के प्लाज्मिड में प्रवेश कराकर तो इसके प्लाज्मिड में क्या कराया गया? प्रवेश कराया गया और प्रवेश कराकर इन्सुलिन श्रृंखलाओं का उत्पादन किया गया। और इसके बाद क्या किया गया? इन्सुलिन श्रृंखलाओं का उत्पादन किया गया। इन अलग अलग निर्मित श्रृंखलाओं ए और बी को निकालकर डाइसल्फाइड बंद बनाकर आपस में संयोजित कर कर मानव इंसुलिन का निर्माण किया गया। अब इन अलग अलग निर्मित श्रृंखलाओं ए और बी को निकालकर यहाँ से क्या किया गया? इनको निकाला गया और इनको क्या किया गया? ए तथा बी जो ये निर्मित श्रृंखला थी, क्या थी? जो ये निर्मित श्रृंखला थी, इनको आपस में क्या किया गया? संयोजित किया गया। संयोजित कैसे किया गया कि इनके बीच में क्या किया गया? डाइसल्फाइड बंध बनाए गए। कौन से बंध बनाए? डाइसल्फाइड बंध। तो डाइसल्फाइड बंध बनाकर इन दोनों को क्या किया गया? संयोजित किया गया। कैसे? आपस में इनको संयोजित किया गया और संयोजित कर मानव इंसुलिन का निर्माण किया गया। और संयोजित कर क्या किया गया? जो मानव इंसुलिन होती है, क्या होती है? मानव इंसुलिन। संयोजित करके मानव इंसुलिन का क्या किया गया? निर्माण किया गया। तो यहाँ पर इनको जो ए और बी जो श्रृंखलाएँ थी, इन अलग अलग निर्मित श्रृंखलाओं को क्या किया गया? प्लाज्मिड से निकाला गया और डाइसल्फाइड बंध के द्वारा आपस में क्या किया गया? संयोजित किया गया। क्या किया गया? संयोजित किया गया डाइसल्फाइड बंध के द्वारा और संयोजित कर मानव इंसुलिन का निर्माण किया गया। और जब इनको संयोजित किया तो इसके बाद क्या किया गया? मानव इंसुलिन का निर्माण किया गया।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें डाउटनट ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।